महानगर पालिका के हमारे जो जाहिरात विभाग है, जिसको हम पहले मालमत्ता विभाग कहते थे, उसमें दो हज़ार बाईस में हमारे कुछ तथ्य सामने आए कि एक विशिष्ट कंपनी का फेवर किया जा रहा है और कारपोरेशन का लाखों का नुकसान हो रहा है। तो इसके बारे में हमने तत्कालीन विभाग प्रमुख और तत्कालीन उपायुक्त तो इनको भी सूचित किया था और तत्कालीन आयुक्त दयानिधि जो थे उन्होंने उनकी इंक्वायरी भी करने के लिए कहा था और उनको पेनल्टी भी किया था। और इसके बाद में हमने इंटरनल ऑडिट जो है वो शुरू किया था और एक घटना उस दरमियान हो गई कि महानगर पालिका की परमिशन लेके छः की परमिशन लेके वहाँ पे तेरह बोर्ड लगाने का इशू सपना गार्डन का हमारे सामने आया। तो वो इंसिडेंट में महानगर पालिका में मेरे सामने उस कंपनी का प्रतिनिधि और उस लिपिक मेरे पास आके कुछ विवाद करके गए और उसके बाद में इन्होंने मेरे पास उनकी फ़ाइल सबमिट किया तो फाइल परिपूर्ण नहीं थी और मेरे ऊपर वो प्रेशर कर रहे थे कि हमारा काम जो है पहले जैसा चलता था वैसे करना करने के लिए प्रेशर कर रहे थे। लेकिन इलीगल काम करना, महानगर पालिका का नुकसान करना, ये मैं नहीं चाहता था और फिर मैंने स्ट्रिक्ट ऐसे चीज़ों में किया। तो इसके बाद में एक प्रेशर बनाने के लिए उन्होंने पहले कंप्लेंट किया। अभी तक विशाखा कमेटी का वो कंप्लेंट फाइनल नहीं हुआ और कोर्ट में भी एक केस प्रलंबित है और उसके साथ में भी कमिश्नर सर ने एक फेवरेटिज्म कमेटी भी गठित किया है। उस फेवरेटिज्म कमेटी में जो एक विशिष्ट कंपनी को सालों से फ़ायदा पहुंचाया जा रहा है वो तथ्य हमने सामने लाए। उसमें गवर्नमेंट का जी एस टी लाखों का भरा नहीं और कारपोरेशन का जो एडवर्टाइजमेंट का जो शुल्क है, फीस है, वो भी लाखों का डूबा है। कारपोरेशन को जितना पैसा मिलना चाहिए जो फीस, तो फीस वो जाहिरात एजेंसी और वो जो कंसर्न काम करने वाले लिपिक है वो खुद ही खा जाते थे। और ये तथ्य सामने आने के बाद हमने उनकी इंक्वायरी शुरू की तो उन्होंने आरोप शुरू किया। और इसके बाद में घाटकोपर का इंसिडेंट होने के बाद में तो हमने उनको पेनल्टी भी लगाया और उसके बाद में जो इलीगल होर्डिंग थे वो भी निकाल दिए। वो निकालने से बौखला के उन्होंने अलग अलग माध्यमों से मेरे ऊपर दबाव बनाने की कोशिश की और दबाव के चलते हम यहाँ पे कुछ असामाजिक तत्व है जो इनसे मिले हुए हैं और कुछ हमारे इंटरनल भी लोग हैं जो ऐसी चीज़ों को, क्योंकि हम कारपोरेशन में काम करते वक्त ऐसे अनियमितता करने वालों के खिलाफ स्ट्रिक्ट कार्रवाई जो करने की कोशिश की तो उससे व्यथित हुए लोग मिलके इस टाइप का जो आरोप प्रत्यारोप लगा रहे। आरोप हुआ है, हम कोर्ट में बिल्कुल इसका साबित हो जाएगा, लेकिन जो कारपोरेशन का लाखों का नुकसान किया है ये नुकसान सामने आया है। करोड़ों का जो जाहिरात विभाग में नुकसान हुआ है, आप तो पूरे maharashtra में देखते हैं कि अनधिकृत होर्डिंग लगाने से, बैनरबाजी करने से कारपोरेशन का रेवेन्यू भी डूब रहा है और दूसरी बात इलीगल होर्डिंग के ऊपर कोर्ट भी सख्त है, फिर भी यहाँ पे कुछ खुद का फ़ायदा करने के लिए कॉरपोरेशन का सिस्टम का दुरुपयोग कर रहे, खुद ही एप्लीकेशन बनाना, खुद ही उसको परमिशन देना, खुद ही बैकडेटेड परमिशन देना, खुद ही डबल ये करना, तो ये अधिकारियों का दुरुपयोग जो हमारे आयुक्त के सामने हमने रखा, तो तत्कालीन आयुक्त ने उसकी इंक्वायरी करने के लिए भी कहा, कुछ फाइल्स पे पेनल्टी भी लगाया, लेकिन ऐसी सब फाइल्स कुछ गायब भी हो गए और ये इंक्वायरी अभी प्रलंबित है। तो बीच में अभी maharashtra में कुछ या देश में कुछ घटनाएं हो गई तो उसके पीछे छुप के अगर ऐसा कुछ आरोप करेंगे तो अपना खुद को सहानुभूति मिलेगी और हम खुद छूट सकते, इस भावना से इस टाइप का आरोप किया जा रहा है, ऐसा मेरा कहना है।
सर, इसमें
सर, आपके कैबिन में जब आती थी तब उन्होंने कहा गया कि आ, आ, आपके कपड़े अच्छे हैं, आप बड़े सुंदर दिखते हो, इस तरह के। फिर उसके बाद
मैं पिछले इक्कीस साल से सरकारी सेवा में काम कर रहा हूँ और जब भी कभी किसी के ऊपर अगर कार्रवाई करेंगे तो ऐसे व्यक्ति अपना बचाव करने के लिए इस टाइप का झूठे आरोप करते। और मुझे ये शहर अभी नहीं जानता, मैं इसके पहले भी डेप्यूटी कमिश्नर करके यहाँ पे काम कर चुका हूँ दो हज़ार चौदह से सत्रह तक, और दो हज़ार बाईस से अभी तक मैं काम कर चुका हूँ, कर रहा हूँ मैं यहाँ पे। तो मुझे नागरिकों का अनुभव है, मेरे नागरिक खुद मुझे जानते हैं कि मेरे केबिन में ना एंटी चैम्बर है ना मेरे पास पर्सनल कोई है, तो कोई भी व्यक्ति मुझे आराम से सहज सहज आके मिल सकता है। लेकिन यहाँ पे कैसा कि विशिष्ट कंपनी का फ़ायदा करने के लिए विशिष्ट कंपनी की फ़ाइल मेरे पास डायरेक्टली लेके आना, मैं तो किसी को बुलाया नहीं था, लेकिन अपना खुद का काम करने के लिए ऐसे जो आके अपना फ़ायदा करने के लिए, तो उसका सी सी टी वी फुटेज भी मेरे पास है। तो ये अपना पद का दुरुपयोग करके कंपनी का और खुद का फ़ायदा करने की कोशिश थी, और ये सामने आने के वजह से वो उससे बचने के लिए इस टाइप के आरोप किए जा रहे।
सही कई बार
इसमें कुछ पॉलिट पॉलिटिशियन का भी हाथ है, ऐसा समझ में आ रहा है।
इस इस पे मैं बिल्कुल भाष्य नहीं करूँगा, ये तो पुलिस इंक्वायरी का विषय है। जो तथ्य मैंने तत्कालीन आयुक्त के सामने भी तथ्य रखा है, विशाखा कमेटी के सामने भी तथ्य रखा है, और मेरे सामने न्यायालय भी एक मार्ग है कि जो मैं न्याय देवता के सामने मेरा जो पक्ष है, मेरे पास प्रूफ है, वो इस सम, उनके समक्ष रखूँगा।
सही सर, कई बार उन्होंने अपने उनको होटल पे चलो दो तीन दिन रहते वहाँ पर आ, रहेंगे।
ये एक सरकारी एक अधिकारी ऐसा किसी व्यक्ति को कह ही नहीं सकता। जिन्होंने इस टाइप का घिनौना आरोप किया है उन्होंने पहले अपना जो किया हुआ काम या जो एक विशिष्ट व्यक्ति को फेवर करने का काम है, ये रिकॉर्ड पे, मैं ऐसा नहीं बोलूँगा मैं मनगढ़ंत बातें कर रहा हूँ, तो ये प्रूव हो चुका है। खुद कारपोरेशन में इस टाइप का टाइपिंग करके उसका एप्लीकेशन बनाना, उसका फीस भरना या उसको फेवर करना, इसके वजह से ये इंक्वायरी चालू थी। और ये इंक्वायरी रोकने के लिए इधर उधर से मेरे पर दबाव भी डाला जा रहा था, लेकिन ये दबाव कुछ काम नहीं कर रहा, इसलिए इस टाइप का आरोप किया जा रहा है।
लेंगरेकर।
असामाजिक तत्व का पुलिस में अभी अगर इसका केस दर्ज है तो पुलिस बिल्कुल इंक्वायरी करेंगी और मैं तो फैक्ट के साथ सामने जाऊंगा।
Konark, अपना शहर अपनी बातें।